नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। pension से संबंधित आज की यह जानकारी सभी दिव्यांग व्यक्तियों के लिए, कुष्ठ अवस्था pension धारकों के लिए, विधवा महिलाओं के लिए, तलाकशुदा महिलाओं के लिए और वृद्धावस्था pension धारकों के लिए है। जैसे कि आप नोटिफिकेशन देख रहे हैं, नई pension सूची 2022-23 जारी। जी हाँ दोस्तों, वर्ष 2022-23 के अंतर्गत pension सूची को एक बार फिर से अपडेट किया गया है। यहाँ पर आप एक स्क्रीनशॉट भी देख रहे होंगे। यहाँ पर लाभार्थियों को तीन हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये, नौ हज़ार रुपये और यहाँ तक कि बारह हज़ार रुपये तक की जो pension राशि है वह सीधे लाभार्थियों बैंक खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दी गई है। देखिए यहाँ पर लिखा है इन लाभार्थियों को दी गई है तीन हज़ार रुपये से लाकर बारह हज़ार रुपये तक की बढ़ाकर pension राशि। इस लिस्ट में आप अपना नाम कैसे देख सकते हैं, आपको कितनी pension राशि मिली है, आपका नाम इस लिस्ट में शामिल है या फिर नहीं है, कैसे देख सकते हैं, तरीका आज हम आपको बताने जा रहे हैं। सभी जानकारी स्टेप बाय स्टेप आपको दी जाएगी, समझाई जाएगी। फिर आप कभी भी इसी प्रकार से अपना लिस्ट में नाम देख सकते हैं। और हम आपको प्रूफ के साथ दिखाने जा रहे हैं कि बारह हज़ार रुपये pension राशि आखिरकार किन लाभार्थियों को, किस जिले के, किस जनपद के व्यक्तियों को दी गई है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इस समय हम आपको सीधे ही एक pension पोर्टल पर लेकर आ चुके हैं। यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा आवेदक पोर्टल अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर आ, करते हुए या आधार से ऑनलाइन सत्यापित करते हुए यहाँ पर इस आ, लिंक पर क्लिक करके आप पूरा कर सकते हैं। अब देखिए जब आप नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा वृद्धावस्था pension योजना के विषय पर निराश्रित महिला pension. निराश्रित महिला pension योजना के अंतर्गत वह महिला शामिल की गई है जो विधवा महिला है, तलाकशुदा महिला है। अब divyangpension योजना के अंतर्गत जो दिव्यांग व्यक्ति है उनको शामिल किया गया है। देखिए दोस्तों, divyangpension योजना अलग होती है और जो कुष्ठ रोग से पीड़ित व्यक्ति है उनकी pension यहाँ पर अलग होती है। तो यहाँ पर इसमें से जिस भी आप pension का लाभ ले रहे हैं आपको उस पर क्लिक करना है। हम यहाँ पर किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हम सीधा यहाँ पर देखिए सभी के नीचे योजना के विषय पर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपको इस वाले पर ही क्लिक कर लेना है। जैसे हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं, देखिए यहाँ पर हमने क्लिक किया और प्रोसेस चल चुकी है हमारे सामने। जैसे ये पेज प्रोसेस कंप्लीट होती है तो अगला पेज हमारे सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगा।
साइट पर आपका स्वागत है।
देखिए हमारे सामने इस प्रकार से अगला पेज ओपन यहाँ पर हो चुका है। अब यहाँ से आपको नीचे आना है। देखिए यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा दिव्यांग एवं कुष्ठ पेंशन योजना ऑनलाइन आवेदन करें। जो नए व्यक्ति हैं ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके अपना फॉर्म ऑनलाइन भर सकते हैं। यहाँ पर आवेदक लॉगिन, जो पुराने pension धारक है अपना pension का लाभ ले रहे हैं, यदि उनके एप्लीकेशन फॉर्म में pension के कोई भी गलतियाँ हो रही है या चेक करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं। यहाँ से जो नए व्यक्ति अपनी पात्रता जान सकते हैं। यहाँ से योजना के विषय में बताया गया है। यहाँ पर आवेदन का प्रारूप है कि कैसे आवेदन किया जाता है। यहाँ पर आप एक कॉपी होती है आवेदन की जैसे ही, तो यहाँ से आप ये जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जब आप नीचे आइएगा तो नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर लिखा मिलेगा आपको पेंशनर सूची। यहाँ पर देखिए पेंशन सूची दो हज़ार बाईस तेईस है, पेंशन सूची दो हज़ार इक्कीस बाईस है। तो आपको जो क्लिक करना है वह पेंशन सूची दो हज़ार बाईस तेईस वाले पर क्लिक करना है। हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। अब देखिए क्लिक हमने किया और हमारे सामने अगला पेज भी ओपन हो चुका है।
नमस्कार एकीकृत pension पोर्टल समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
अब यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर उत्तर प्रदेश के अंदर जितने भी जनपद है, टोटल यहाँ पर 75 जनपद है, ज़िले हैं, तो इनमें से जो भी आपका जनपद होगा आपको उस वाले पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर हम किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं, आपको उस पर क्लिक करना है जो आपका ज़िला है। हमने यहाँ पर क्लिक किया, क्लिक होने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार से अगला इंटरफेस ओपन हुआ है। अब यहाँ से कह रहा है कि आप इसमें से जो आपका विकास खंड है, देखिए जो ग्रामीण क्षेत्र के pension धारक हैं उन्हें यहाँ से अपना विकास खंड का चुनाव करना होगा। पूरी लिस्ट आपके सामने है। अब यदि कोई शहर का pension धारक है तो उन्हें यहाँ से अपना नगर निकाय का चुनाव करना होगा। ये पूरी लिस्ट आपके सामने इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको देख लेना है। हम यहाँ पर कोई भी एक दिखा देते हैं। देखिए हम यहाँ पर विकास खंड का सीधा इस पर क्लिक कर लेते हैं। जब यहाँ पर हमने क्लिक किया, देखिए क्लिक होने के बाद कुछ इस प्रकार से हमारे सामने इंटरफेस ओपन हुआ है। अब यहाँ से देखिए टोटल ग्राम पंचायत है जितने भी इसके अंदर, तो पूरी लिस्ट आपके सामने ओपन यहाँ पर इस प्रकार से हो जाती है। देखिए कुछ यहाँ पर ग्राम पंचायत ऐसी भी है जिनको अभी तक ग्राम पंचायत के अंदर किसी को भी pension नहीं दी गई। देखिए यहाँ पर पूरा जीरो जीरो हो रहा है। अब यहाँ पर किसी को pension नहीं दी गई क्योंकि अभी ये आ, इनका अपडेट नहीं हुआ है। अब आप और नीचे चलेंगे तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार से इनको भी इस ग्राम पंचायत ग्राम पंचायत के अंदर किसी को भी लाभ नहीं मिला है और यहाँ पर देख सकते हैं इनको भी इस ग्राम पंचायत के अंदर किसी को भी लाभ नहीं मिला है। बहुत से ऐसे ग्राम पंचायत है जिनमें अभी तक pension राशि नहीं पहुँच पाई है। तो इस प्रकार से देख लेना है कि आपके ग्राम पंचायत में pension मिली है या फिर नहीं मिली है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि pension पहुँच जाती है लेकिन लिस्ट अपडेट नहीं हो पाती। तो जैसे हमने आपको बताया कि यहाँ पर कुछ लिस्ट अपडेट हो चुकी है, तो जो अपडेट लिस्ट हुई है वह हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं। देखिए इनको भी लाभ नहीं मिल पाया है। अब यहाँ से हम सीधा ऊपर लिए चलते हैं। अब देखिए ऊपर हम लिए चलते हैं और यहाँ से हम सीधा किसी एक पर क्लिक कर लेते हैं। अब जैसे हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं इस ग्राम पंचायत पर, आपको जो आपका ग्राम पंचायत है आपको उस पर क्लिक करना होगा। अब जैसे हमने क्लिक किया, अब देखिए इस ग्राम पंचायत के अंदर दो गांव आते हैं, दो गांव यानी कि दो गांव आते हैं, विलेज आते हैं। यहाँ पर पहला है और ये दूसरा है।
आपका इसमें जो आपका गांव है आपको उस पर क्लिक करना है। देखिए यहाँ से आपको नहीं देखना है इस क्वार्टर वन में, क्वार्टर टू में भी आपको नहीं देखना है। यदि अपनी जानकारी लेकर देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं, वैसे आपको इनकी आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर आपको देखना है क्वार्टर फोर में। देखिए दोस्तों, यानी कि क्वार्टर फोर में इसलिए बोल रहे हैं जनवरी, फरवरी, मार्च, जो ये तीन महीने की pension है तो आपको क्वार्टर फोर में देखने को मिलेगी, तो आपको इसलिए क्वार्टर फोर में देखना होगा। अब यहाँ पर क्या करना है, इसमें से मान लीजिए जो आपका गांव है, आपका गांव यहाँ पर इस वाले पर है, पहले वाले पर आपका गांव है, तो आपको क्या करना है, इनमें से किसी पर क्लिक करना है, क्लिक नहीं करना, सीधे यहाँ पर जो अंक दिखाई दे रहे हैं आपको इस वाले पर क्लिक करना है। जैसे हमने क्लिक किया, क्लिक होने के बाद देखें यहाँ पर कुछ इस प्रकार से हमारे सामने इंटरफेस ओपन हुआ है। सरकार यहाँ पर एक हज़ार रुपये प्रति महीने के हिसाब से pension देती है, तो तीन महीने की सीधे हो जाती है तीन हज़ार रुपये। ये तीन हज़ार रुपये जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की है। अब इसी के साथ जिन लाभार्थियों की छः महीने की pension है तो सीधे छः हज़ार रुपये हो जाते हैं, नौ महीने की रुकी हुई है तो नौ हज़ार रुपये हो जाते हैं, और यदि बारह महीने की रुकी हुई है तो सीधे बारह हज़ार रुपये pension राशि हो जाती है। अब किन लाभार्थियों की रुकी हुई pension दी गई है, देखिए बढ़ाकर हमने इसलिए लिखा था क्योंकि सरकार एक साथ pension यहाँ पर दे रही है। जी हाँ दोस्तों, एक साथ रुकी pension है, लार्ज अमाउंट में दी है, तो इसलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए इन लाभार्थियों को तो यहाँ पर तीन तीन हज़ार रुपये दिए गए हैं। अब यहाँ से हम बैक लिए आपको चलते हैं। देखिए बैक लेकर हम आपको आ चुके हैं। अब सीधा हम इस पर क्लिक कर लेते हैं, दोनों गांव की लिस्ट हम यहाँ पर आपको दिखाने जा रहे हैं। अब जैसे हमने क्लिक किया, क्लिक होने के बाद देखिए यहाँ पर हमने इस, इस प्रकार से ओपन किया है। देखिए यहाँ पर सूची आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर इन लाभार्थियों को देखिए, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन संख्या है, यहाँ पर pension का नाम है, जो pension का लाभ ले रहे हैं, यहाँ पर उनके पिताजी का नाम है, यहाँ पर जनरल ओबीसी माइनॉरिटी किस कैटेगरी में आते हैं, महिला है या पुरुष है, देख सकते हैं दोस्तों। फीम एफ लिखा है, मेल लिखा हुआ है। OBC general category S C S T जिस भी आप में आते हैं वर्ग में यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर अपना एड्रेस जो आपने दिया गया है, धनराशि देख सकते हैं तीन हज़ार रुपये हैं। और देखिए यहाँ पर देखिए जो आपको दिखाना चाह रहे हैं, पूर्व के साथ बारह हज़ार रुपये इन लाभार्थियों को दिए गए हैं। ये सभी चीज़ें आप स्वयं भी देख रहे होंगे। बारह हज़ार रुपये इनका बैंक खाता स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है, पेमेंट रिलीज कर दी गई है। देखिए ये हमने प्रूफ के साथ जानकारी आपको दे दी है कि सरकार जो रुकी pension है वह भी बैंक खाते में सीधा ट्रांसफ़र एक साथ कर देती है। बस तरीका है कि आप पात्र होने चाहिए और जो आपके सभी दस्तावेज हैं उनमें सबका नाम आपका एक जैसा होना चाहिए, कोई भी गलती आपकी नहीं होनी चाहिए। यदि आपका ई के वाई सी नहीं है तो आप अपना ई के वाई सी कराइए और जिस बैंक में आपका बैंक खाता है उसमें आप अपने बैंक में अपना आधार को लिंक जरूर करा लीजिएगा। अभी भी बहुत से ऐसे pension धारक हैं जिनका ई के वाई सी पूरा नहीं है। एप्लीकेशन फार्म में कोई भी गलती हो रही है, नाम में, स्पेलिंग में, मात्राओं में, I F S C code में, अकाउंट नंबर में, तो इन गलतियों की वजह से लाभार्थियों की छः महीने की, सात महीने की, आठ महीने की या केवल केवल आप कह सकते हैं पूरे एक साल की भी pension अभी भी बहुत से लाभार्थियों की रुकी है। जब तक आपको pension राशि नहीं दी जाएगी, जब तक आपकी ये सभी चीज़ें सही नहीं होगी, गलतियाँ जो है हो रही हैं, जब तक आप अपनी गलतियों को ठीक नहीं कराएंगे तो आपको pension राशि का लाभ नहीं मिल पाएगा। नीचे आप चलिएगा तो इन अब देखिए तीन तीन हज़ार रुपये इन लाभार्थियों को दिए गए हैं।
तो यहाँ पर इसी प्रकार से लिस्ट में आप अपना नाम देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि शुरू से ही आप अपना नाम कैसे देखिएगा। देखिए यहाँ पर हमने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया हुआ है ताकि स्टेप बाय स्टेप आप जानकारी समझ सकें। यहाँ पर आने के बाद लिखना है आपको यूपी pension. यूपी pension देखिए लिखकर हमने सर्च किया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यूपी pension scheme आपको इस प्रकार से लिखा नज़र आ रहा होगा। देखिए हम यहाँ पर बड़ा कर लेते हैं, यूपी pension scheme आपको लिखा नज़र आ रहा है, आपको इस वाले पर ही क्लिक करना है। अब जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ थोड़ा समय तो लग जाता है, क्योंकि देखिए बहुत से व्यक्ति हैं, करोड़ों यहाँ पर पेंशनर्स अपनी pension का अपडेट है वे समय समय से देखते रहते हैं, चेक कर सकते हैं, करते रहते हैं, इसलिए यह वेबसाइट थोड़ा खुलने में समय लेती है। हो सकता है कभी-कभी जल्दी भी ओपन हो जाती है। देखिए हमारे सामने ओपन हो चुके हैं। अब यहाँ पर ओपन होने के बाद आपको नीचे आना है। जैसे हमने आपको पहले बताया था, आप जिस भी pension का लाभ ले रहे हैं आपको उस पर क्लिक करना है। आप वृद्धावस्था पे कीजिए यदि वृद्धावस्था pension योजना का लाभ ले रहे हैं। यदि आप निराश्रित विधवा महिला का pension का लाभ ले रहे हैं तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। यदि आप divyangpension योजना का लाभ ले रहे हैं तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। जिस भी आप pension का लाभ ले रहे हैं आपको उस पर क्लिक करना है और आपके सामने थोड़ा इंतजार करना होगा और कुछ समय के बाद आपके सामने जो अगला पेज है वह ओपन हो जाएगा और आप इसी प्रकार से चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। देखिए हमारे सामने अभी देखिए प्रोसेस चल रही है, पूरी कंप्लीट नहीं हुई है, लेकिन थोड़ा-थोड़ा हमारे सामने पेज ओपन यहाँ पर हो चुका है। तो आप भी इसी प्रकार से लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं। यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, चाहे आप किसी भी राज्य के pension धारक हो, हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, आप कमेंट कीजिए, आपको जो आपका समाधान है वह आपका समाधान कर दिया जाएगा, आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो जरूर लाइक कर दीजिएगा, आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।